तीसरा प्रश्न क्या कह रहा है, यदि sin A बराबर तीन बटा चार तो cos A और tan A का मान परिकलित कीजिए। परिकलित कीजिए मतलब कोस और टेन का मान ज्ञात करना है, निकालना है, ठीक है। <coughs> ध्यान दो, साइन हम लोग का दिया हुआ है, कोस और टेन निकालना है। तो साइन में होता है P और H और कोस में होता है B और H, टेन में होता है P और B, ठीक है। यानी यहाँ P और H हम लोग का दिया हुआ है, तो हमें इसमें से क्या निकालना है, B को निकालना है, है ना। चलो सबसे पहले क्या लिखेंगे, हल। हल दिया हुआ है, देखो दिया है, <coughs> क्या दिया है, sin A बराबर तीन बटा चार, कोई दिक्कत। और साइन में होता है कि P बटा H होता है, ऊपर वाला P यानी कि P बराबर तीन के, P बराबर तीन के, के मानना है, ठीक है। तीन के साथ में के लेना है, क्यों लेना है वो आगे बता रहे हैं आप लोगों को। <coughs> उसके बाद ये h है, h हम लोग का दिया हुआ है चार के, ठीक है। देखो sin A ये क्या है, ये जो है कोण A का त्रिकोणमिति अनुपात है, और अनुपात में जो है आ, हो सकता है कि तीन और चार के साथ कुछ और हो, या हो सकता है कि उसका कुछ मात्रा अलग हो, मात्रक अलग हो, वो सेंटीमीटर में हो सकता है या आ, मीटर में हो सकता है, ठीक है। तो उसके जगह हम लोगों ने क्या मान लिया, के मान लिया, ठीक है। अब P और देखो अगर के अगर नहीं डालते तो भी ठीक हो, ठीक है, चलेगा, लेकिन 100% राइट नहीं होगा। बोले 100% सही तो 100% सही वो नहीं होगा, ठीक है। जैसे कि हम, जैसे ही हमने के लगा दिया तो अब ये 100% सही होगा। क्यों, देखो ध्यान से। <coughs> मान लेते हैं बारह बटा बारह बटा ले लेते हैं तो बीस, बारह बटा बीस ले लिए, यहाँ कितना है बारह बटा बीस। अब चूंकि ये कटने वाला है ना, कटेगा, चार का बारह में चार तिया बारह और चार पांच छह बीस, तीन बटा पांच आया। बारह बटा बीस को हमने काट के क्या लाया, तीन बटा बीस लेके आया। तो अब देखो इसका जो असल में रूप है वो क्या है, बारह बटा बीस है, बारह बटा बीस है। लेकिन हमने इस बारह बटा बीस को क्या लिखा, तीन बटा पांच, ठीक। तो इसके साथ वाला जो है, अब इसका चार तो चला गया ना, चार है क्या, नहीं है। अगर हम इसको चार से गुना करते हैं तो फिर किसके बराबर हो जाएगा, इसके बराबर हो जाएगा। तो ये चार गया कहां, ये जो तीन बटा पांच होता है असल में ये दोनों एक दूसरे से कटने वाले नहीं होते हैं, जब जाके ये बचा हुआ रहता है, है ना। <coughs> तो अब हम थोड़ा सा अगर ऐसे ही समझने का प्रयास करेंगे तो ये जो चार है, इस चार के जगह हमने क्या डाल दिया, के डाल दिया, ठीक है। कि इसके साथ हो सकता है कुछ और हो, या हो सकता है कि इसका मात्रक हो जो है सेंटीमीटर है, सेंटीमीटर में है, तो अब हमें तो नहीं मालूम है यहाँ सेंटीमीटर में है या आ, किलोमीटर में है या मीटर में है, ठीक है। तो उसके लिए हम लोग क्या मानते हैं, यहाँ के मानते हैं, ठीक है। तो के कुछ भी हो सकता है। चलो आगे चलते हैं। साइन दिया हुआ है पी बटा एच हो गया, पी और एच दिया हुआ है, हम लोग को सबसे पहले बी निकाल लेना है। क्या निकालना है, बी निकालना है। जब पी और एच निकल गया इसे लिखेंगे, इसलिए बी बराबर आप लोग को पता होगा <coughs> पी, बी और एच इन तीनों में से किसी समकोण त्रिभुज में क्या होता है, एक एच होता है, एक बी होता है और एक पी होता है। तीन भुजाओं में से यदि दो भुजा दिया हुआ रहे तो तीसरी भुजा हम लोग आसानी से निकाल सकते हैं। अगर P दिया, P और B दिया हुआ है तो H निकाल लेंगे, H दिया हुआ है, H और B दिया हुआ है तो P निकाल लेंगे, या अगर B निकालना हो तो P और H दिया हुआ है तो B हम लोग आसानी से निकाल लेंगे, ठीक है। वो कैसे, आप लोग को सूत्र पता होगा, नहीं पता होगा तो यहाँ थोड़ा सा देख लेते हैं। H बराबर होता है अंडर रूट पी स्क्वायर जोड़ बी स्क्वायर, ठीक है। और P बराबर होता है <coughs> एच स्क्वायर घटा बी स्क्वायर, और B बराबर होगा एच स्क्वायर घटा पी स्क्वायर, ठीक है। इसको अब ज्यादा डिटेल यहाँ नहीं बताऊंगा, <coughs> ठीक है। जब क्लास कराएंगे, जो क्लास में होते हैं ना उसमें बता सकते हैं अच्छी तरह से, उसको ध्यान से देखिएगा, ठीक है। <coughs> तो हम क्या करेंगे, b का मान <coughs> इस सूत्र से निकालेंगे, ठीक है। B बराबर क्या होता है, एच स्क्वायर घटा पी स्क्वायर, एच मेरा कितना है चार के, यानी चार के पर स्क्वायर घटा पी मेरा तीन के है तो तीन के पर होल स्क्वायर। ठीक है, अब हमने क्या करना है, चार के पर स्क्वायर का मतलब क्या हुआ, दो ठो चार को गुना करना है, तो दो ठो चार को गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, चार चौका सोलह। अब के पर भी स्क्वायर मतलब दो ठो के को गुना करेंगे तो के पर स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, उसी तरह से घटा दो ठो तीन यानी तीन तिया नौ और के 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 स्क्वायर हो गया। ठीक है, अब देखो सोलह ठो के स्क्वायर में से नौ ठो के स्क्वायर खत्म हो गया, तो सोलह में से नौ चला गया, कितना बच गया, सात ठो के स्क्वायर। ठीक है, कोई दिक्कत। अब यहां ध्यान दो, कै ठो सात है, एक ठो सात है। ठीक है, तो सात का तो जोड़ा लगेगा नहीं, तो हम क्या करेंगे, इस सात को रूट के अंदर रहने देंगे और के दो ठो के है तो एक ठो के जो है हम क्या करेंगे, रूट से बाहर कर देंगे। रूट से क्या कर देंगे, बाहर कर देंगे। तो ये हम लोग का निकल गया b का मान रूट सात के। <coughs> B का मान क्या निकला, रूट सात के। ठीक है, जब b निकल गया तो अब हम लोग आसानी से क्या करेंगे, कोस और टेन को निकाल लेंगे। लिखेंगे cos A, ठीक है, अतः cos A, cos A का मान क्या होगा, b बटा एच। बी मेरा कितना निकला, रूट सात के, और एच मेरा कितना है, चार के, तो यहां लिखो चार के। अब देखो के ऊपर के नीचे दोनों खत्म हो गया, बचा क्या, रूट सात बटा चार। ठीक है, उसी तरह से हमने क्या निकालना है, टेन का मान निकालना है। tan A बराबर क्या हो जाएगा, टेन में क्या होता है, पी बटा बी। टेन में क्या होता है, पी बटा बी। पी मेरा क्या है, पी मेरा तीन के है, तीन के, और बी मेरा कितना है, रूट सात के, रूट सात के। तो के ऊपर के नीचे के खत्म हो गया, बचा तीन बटा रूट सात, तीन बटा रूट सात। <clears throat> एक बात और है।